मंदिव विश्णुदेव साई की पहल से सड़क दुरगटना में गंभी रूपसे घायल नवयवक आजयराम की जान बच गई आजयराम की जान बचाने के लिए जिकिसकों को उसका एक हाथ कट कर अलग करना पड़ा रायपुर में उपचार के बाद स्वस्थ होकर आजयराम ने सेयम का आभार व्यक्त करने बग्यास्थित सीयम कैंप कारले पहुचा उन्होंने बताया कि जैश्पुर जिले के कासा वेल ब्लॉक के बंदर चुआ गाओ के वरहवासी हैं मार्च वहिने में एक सड़क दुर घटना में उगंभीर रूप से घायल हो गया था प्राप्मिक उपचार के बाद उनकी स्थिती गंभीर थी जिसे देखते हुए चिकस्तकों ने बहतर उपचार के लिए उन्हें रफफर कर दिया था आजे ने मुख्यमंत्री विश्णुदेव साय का आभार वेक्त करते हुए कहा कि सीम की पहल से उसकी जान बची है सीम कैंप कारल ने आजे राम के भविशी की राह आसान करने के लिए करत्रिम हाथ और दिव्यांग प्रमान पत्र की ववस्था करने का भरोसा दिया है मही बेटी की जान बचाने के लिए आजे के पिता महेश राम ने भी मुख्यमंत्री विश्णुदेव साय का आभार जताया है मेरा नाम अजे राम है और मेरा इक्सिडेंट 25 मार्च को भूली के दिन में दुर्गहटना के कारण हुआ था और मैं आज बिल्टुर ठीक हूँ मेरा हाथ पूरी गरिया है और यहाँ सीम केम्प इनके हाउस में आय थे और यहाँ मैं उनको धन्यवाद देना जाता हूँ बहुत दुर्टुर ठीक होगे अप्टा कर रहे हैं पढ़ाई कर रहे हूं पचिस तारी खोली था और उस दवरान इसका एक्सिडेंट हुआ और मेरा हाथ कट गया और यह सीम सहाब के यहां आए हम लोग और इंबुलेस्टे पहुंचाए मैं कहरा होस्पीटल और वहां से इलाज करके अभी स्वास्प हो गया है और उसका बहुत बहुत धन्याबाब